हेलो एवरीवन, आपके अपने YouTube channel Mission Civil Services में आपका स्वागत है। आज सात मई है और आज हम आज के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। बट स्टार्ट करने से पहले मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव में शेयर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो आज का पहला क्वेश्चन आपका ये है कि तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो एम के स्टालिन बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स में मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन की पलानीस्वामी की जगह लेंगे। इट मीन्स कि एम के स्टालिन किसकी जगह लेंगे? तो मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन की पलानीस्वामी की जगह लेंगे। तमिलनाडु से रिलेटेड देख लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो इसकी राजधानी कहाँ है? चेन्नई है। मुख्यमंत्री कौन है? मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन है। गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित हैं। मुख्य न्यायाधीश संजीव बनर्जी हैं। और अगर हम तमिलनाडु के तीन पड़ोसी राज्य की बात करें तो केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश है। तमिलनाडु की लोकसभा सीट उनतालीस, राज्यसभा सीट अट्ठारह और विधानसभा सीट दो सौ चौंतीस है। अगर हम तमिलनाडु की प्रमुख झीलों की बात कर लेते हैं तो बेरीजाम झील, ऊटी झील, कोडाइकनाल झील, चेम्बरमबक्कम झील आदि हैं। तमिलनाडु के अगर पर्वत की बात करें तो पलानी पर्वत, सेवराय पर्वत, जवादी पर्वत, पंचमलाई पर्वत, सिरुमलाई पर्वत आदि हैं। भारत का दक्षिणतम बिंदु केप कोमोरिन यानी कन्याकुमारी किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु राज्य में ही स्थित है। अगर तमिलनाडु के प्रमुख हवाई अड्डे की बात करें तो कोयम्बटूर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, मदुरई हवाई अड्डा, तिरुचिरापल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आदि हैं। अगर राष्ट्रीय उद्यान की बात कर लें तो वेदांगतल अभ्यारण्य, इंदिरा गांधी अभ्यारण्य, मुदुमलाई अभ्यारण्य आदि हैं। और अगर हम तमिलनाडु राज्य के लोक नृत्य की बात कर लें तो भरतनाट्यम है। अगर पूछा जाए भरतनाट्यम किस राज्य का लोक नृत्य है, तमिलनाडु राज्य का लोक नृत्य है। ये आज का फर्स्ट क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपका है कि फिक्की महिला संगठन यानी कि एफ एल ओ की राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बनी है? तो उज्ज्वला सिंघानिया बनी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। उज्ज्वला सिंघानिया महिलाओं के लिए उद्यमिता, उद्योगों में भागीदारी एवं आर्थिक विकास को बढ़ावा देने वाले वातावरण के निर्माण में मदद कर महिला सशक्तिकरण पर ध्यान देंगी। एफ आई सी सी आई क्या है? F I C C I Bharat का सबसे बड़ा और सबसे पुराना व्यापारिक संगठन है। इसका फुल फॉर्म क्या है? तो Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1927 में हुई थी। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। अध्यक्ष कौन है? उदय शंकर। और संस्थापक की अगर बात कर लें तो घनश्याम दास पिल्ला और पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास हैं।
थर्ड क्वेश्चन को देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन आपका, हाल ही में जी ट्वेंटी के पर्यटन मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है? मतलब जो जी ट्वेंटी का अध्यक्षता हुआ था पर्यटन मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता उस किसने की है, किस देश ने की है उसकी अध्यक्षता जो मंत्रियों की बैठक हुई थी, तो इटली ने किया है। इटली के बारे में देख लेते हैं। इटली में जी ट्वेंटी के पर्यटन मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया है। भारत की तरफ से केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने इस बैठक में वर्चुअली भाग लिया है। अगर पूछा जाए कि भारत की केंद्रीय संस्कृति पर्यटन राज्य मंत्री कौन है, तो प्रहलाद सिंह पटेल हैं। कैसे भाग लिया है? वर्चुअली, यानी कि ऑनलाइन, वहाँ जाके नहीं ऑनलाइन भाग लिया है। 2021 में इस बैठक का सोलहवां संस्करण है। 2021 में कौन सा संस्करण है ये? तो सोलहवां संस्करण है। इस बैठक का उद्देश्य क्या था? अगर पर्यटन राज्य मंत्री इसमें भाग ले रहे हैं तो इससे रिलेटेड होगा। तो इस बैठक में पर्यटन व्यवसाय एवं रोजगार को संरक्षण देने और कोरोना वायरस से प्रभावित पर्यटन व्यवसाय पर चर्चा की गई है। ठीक है, इसका ये उद्देश्य था। अब जी ट्वेंटी को देख लें। जी ट्वेंटी यानी कि group of twenty. G twenty nineteen देश और यूरोपीय संघ ई यू का समूह है। स्थापना कब हुआ था? 26 सितंबर 1999 के। क्या भारत जी ट्वेंटी का हिस्सा है? हाँ, जी ट्वेंटी का हिस्सा है। कल हमने डिस्कस किया था जी सेवन। ठीक है, तो अगर पूछते जी सेवन का भारत हिस्सा है तो नहीं, भारत जी सेवन का हिस्सा नहीं है, लेकिन भारत जी ट्वेंटी का हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक और देख लेते हैं इसका कुछ पॉइंट कि जी ट्वेंटी का पहला सम्मेलन कब हुआ था? तो चौदह से पंद्रह नवंबर 2008 में हुआ था। सत्रहवें जी ट्वेंटी सम्मेलन 2022 के अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो इंडोनेशिया करेगा। और अगर 2023 की अध्यक्षता की बात करें तो कौन सा देश करेगा? तो भारत करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चौथा क्वेश्चन आपका है कि हाल ही में विश्व का पहला एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मानव रहित जहाज का निर्माण किया गया है। इस जहाज का क्या नाम रखा गया है? तो मे फ्लावर 400 है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं कि प्रोमेयर ने आईबीएम के साथ मिलकर मे फ्लावर 400 जहाज का निर्माण किया है। प्रोमेयर जो है किसके साथ मिलकर मे फ्लावर 400 जहाज़ का निर्माण किया है? तो आईबीएम के साथ मिलकर किया है। और मे फ्लावर 400 है क्या? तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तैयार किए हुई एक जहाज़ है, मानव रहित जहाज़ है। ठीक है, अब प्रोमेयर क्या है? तो ये एक समुद्री अनुसंधान संगठन है, जबकि आईबीएम आपका क्या है? मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है। गॉट it. और ये जहाज़ कैसा है? मानव रहित जहाज़ है, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम कर रहा है। इसके लंबाई की अगर बात कर लें तो पंद्रह मीटर है और वजन इसका नौ टन है।
ठीक है, यह जहाज़ समुद्री प्रदूषण का अध्ययन करने, पानी में प्लास्टिक का विश्लेषण करने और समुद्री जानवरों की उपस्थिति का पता लगाने में सहायक होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पता चल गया, मतलब कि ये कौन सा जहाज़ है, इसका नाम क्या है पहला, जो अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर तैयार किया गया है, तो मे फ्लावर मे फ्लावर फोर हंड्रेड है। किसके साथ मिलकर किया गया है, तो प्रोमेयर एक समुद्री अनुसंधान संगठन है और आईबीएम के साथ। आईबीएम क्या है आपका, मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है। अगर इसकी हम लंबाई और इसके वेट की बात कर ले तो लंबाई आपका पंद्रह मीटर है और वेट कितना है, नौ टन है। और इसको बनाया गया तो इसका कुछ ना कुछ तो उद्देश्य होगा, इसको किस लिए बनाया गया है, तो ये जो जहाज़ है ये क्या करेगा, जो समुद्री प्रदूषण, ठीक है, जो समुद्र में प्रदूषण पॉल्यूशन होता है उसका अध्ययन करेगा, पानी में प्लास्टिक का विश्लेषण, प्लास्टिक जो हम फेंकते हैं उसका विश्लेषण करेगा, और समुद्री जानवरों की उपस्थिति कि समुद्र में कितने जानवर उपस्थित हैं, कैसे किस टाइप के हैं, इसका भी पता लगाने में ये सहायक होगा। आगे हमने अब हम कुछ देख लेते हैं दुनिया में पहला कुछ चीज़ इस पर हम डिस्कस कर लेते हैं। तो चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति कौन थे? नील आर्मस्ट्रांग थे, सबको पता होगा। अंतरिक्ष में पहुँचने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? मेजर यूरी गागरिन। कहाँ के थे? रशिया के थे, रूस के थे। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला की अगर बात कर ले तो वेलेंटीना तेरेस्कोवा कहाँ की थी? रूस की थी। बैंक नोट जारी करने वाला पहला देश बात कर ले तो स्वीडन था। रोबोट को नागरिकता देने वाला प्रथम देश सोफिया कौन है? सऊदी अरबिया है। ठीक है, अब हमने इस क्वेश्चन पर डिस्कस चलते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। तो पांचवा क्वेश्चन आपका, कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन यानी कि एन फोर फोर्टी के पहली बार किस राज्य में पाया गया है? आंध्र प्रदेश में पाया गया। ठीक है, अगर कोई पूछ ले कि एन फोर फोर्टी के क्या है, आपके क्वेश्चन में अगर आ जाए एन फोर फोर्टी के क्या है, तो ये कोरोना वायरस का क्या है, एक नया स्ट्रेन है और पहली बार कहाँ पाया गया है, तो आंध्र प्रदेश में पाया गया है। इसको और क्या कहते हैं, इसको एपी स्ट्रेन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और ये इसका एक काम ये है कि जो अभी कोरोना वायरस चल रहा है उससे ये पंद्रह गुना ज़्यादा संक्रामक है। ठीक है, और इस स्ट्रेन को किसने खोजा है, तो सी सी एम बी ने खोजा है। सी सी एम बी मतलब centre for cellular and molecular biology द्वारा खोजा गया है। किसको, एन फोर फोर्टी के को। ठीक है, इसको और क्या कहा जाता है, एपी स्ट्रेन भी कहा जाता है। ये किस मतलब इसका क्या काम है, काम तो वही है, लेकिन जो अभी कोरोना वायरस है ये इससे मौजूदा कोरोना वायरस से पंद्रह गुना ज़्यादा संक्रामक है, मतलब इतना भयानक है। अब आंध्र प्रदेश में पाया गया तो आंध्र प्रदेश के बारे में देख लेते हैं। इसकी स्थापना क्या हुआ, कब हुई थी, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुई थी। राजधानी कहाँ है, तो अमरावती, विशाखापट्टनम, कुरनूल। ठीक है, अगर मुख्यमंत्री की बात करें तो वाई एस जगन मोहन रेड्डी। गवर्नर कौन है, विश्व भूषण हरिचंदन। अगर न्यायाधीश की बात कर ले तो अरुण कुमार गोस्वामी।
आंध्र प्रदेश की लोकसभा सीट 25, राज्यसभा सीट 11, विधानसभा सीट 175। आंध्र प्रदेश के अगर पांच पड़ोसी राज्य की बात करें तो ओडिशा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, तमिलनाडु और तेलंगाना। एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठन होने वाला पहला राज्य बना था। अगर हम पूछ लें कि भाषा के आधार पर, मतलब भाषा के आधार पर गठन होने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो आपका आंध्र प्रदेश है। कब बना था? तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा में सतीश धवन स्पेस सेंटर है। कोलेरू झील और पुलिकट झील आंध्र प्रदेश की प्रमुख झीलें हैं। नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर स्थित है और ये कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में ही स्थित है। अगर नागार्जुन सागर टाइगर रिजर्व, ये भी आंध्र प्रदेश में ही है आपकी। और किस राज्य की समुद्र तट की रेखा दूसरी सबसे लंबी है? पहले तो हम लोग बताए थे कि गुजरात की है सबसे लंबी, अगर दूसरी बात करें तो आंध्र प्रदेश की है, तो नौ सौ चौहत्तर किलोमीटर। आंध्र प्रदेश के अगर मंदिर की बात कर लें तो तिरुपति बालाजी मंदिर चित्तौड़ और वेंकटेश्वर मंदिर तिरुमाला में है। अगर आंध्र प्रदेश के लोक नृत्य की बात करें तो कुचिपुड़ी, घंटा मर्दाला, भामा कल्पम, धीमसा, कोलट्टम, विलासी नाट्यम आदि है। अगर हवाई अड्डे की बात करें तो विशाखापत्तनम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्रत दिवस कब मनाया गया? इंटरनेशनल नो डाइट डे छः मई को मनाया गया, यानी कि कल मनाया गया है। इस दिवस का उद्देश्य क्या है? अच्छे स्वास्थ्य के बारे में लोगों को जागरूक करना और हद से ज़्यादा वजन और ज़्यादा डाइटिंग से होने वाले नुकसान की ओर भी लोगों का ध्यान खींचना इस दिवस का उद्देश्य है। इसकी थीम क्या थी? You are beautiful, handsome, just the way you are, no need to worry about that. ठीक है, इसकी थीम यही थी कि you are beautiful, handsome, just the way you are, no need to worry about that. ठीक है, इसकी थीम थी। अगर हम अप्रैल महीने के टॉप टेन डेज़ को देख लेते हैं, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन फिर से कर सक कर लेते हैं कि जिस तरह जिससे आपको ये रिवाइज हो जाए और आपके दिमाग में एकदम बैठ जाए, याद हो जाए। तो वर्ल्ड हेरिटेज डे अठारह April, theme complex past diverse futures. World voice day सोलह April, theme one world many voice. विश्व हीमोफोलिया हीमोफीलिया दिवस वर्ल्ड हीमोफीलिया डे दो हज़ार इक्कीस सत्रह April, theme adapting to change. World liver day nineteen April, उन्नीस अप्रैल। यूएन चीनी भाषा दिवस यानी यूएन चीनी Chinese UN Chinese language day sorry कब है? बीस अप्रैल को है। अगर हम world creativity and innovation day की बात कर लें तो इक्कीस अप्रैल को था। नेशनल सिविल सर्विस डे भी आपका इक्कीस अप्रैल को ही था। अर्थ डे आपका बाईस अप्रैल को था, थीम था restore our earth. World book day आपका तेईस अप्रैल को था और संयुक्त राष्ट्र अंग्रेजी भाषा दिवस और संयुक्त राष्ट्र स्पेनिश भाषा दिवस आपका तेईस अप्रैल को था। ये कुछ इंपॉर्टेंट डेज थे अप्रैल में जिसको हमने डिस्कस कर लिया। सातवें क्वेश्चन पे चलते हैं।
World snooker champion 2021 कौन बने? तो मार्क सेल्बी बने हैं। स्नूकर खेल, इसके बारे में जान लेते हैं। यह एक क्यू खेल है। क्यू सपोर्ट को बिलियर्ड खेल भी कहा जाता है। वे विभिन्न प्रकार के खेल हैं जो क्यू स्टिक के साथ खेले जाते हैं या चार पॉकेट या छः पॉकेट के साथ एक मेज पर खेला जाता है। यह स्नूकर गेंदों और क्यू का उपयोग करके खेला जाता है। स्नूकर गेम का उद्देश्य क्या है? ठीक है, क्यू के साथ सफ़ेद क्यू बॉल को हिट करना ताकि यह अन्य गेंदों पर लगे और बदले में वे पॉकेट में गिर जाए। ठीक है, अंग्रेजी पेशेवर स्नूकर खिलाड़ी कौन थे? मार्क सेल्बी हैं, जो चौथी बार विश्व चैंपियनशिप जीते हैं और वो कहाँ के हैं? यूके के हैं। आठवें क्वेश्चन पे चलते हैं कि किस राज्य की सरकार ने पत्रकारों के लिए गोपबंधु संबंधिका स्वास्थ्य बीमा योजना को शुरू किया है? तो उड़ीसा की शुरू किया है उड़ीसा सरकार ने। यह एक स्वास्थ्य बीमा योजना योजना है जो उड़ीसा सरकार द्वारा पत्रकारों के लिए शुरू की गई है। यह योजना राज्य के सभी कार्यरत पत्रकारों को दो लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान करेगी और यह योजना पत्रकारों को उनके कर्तव्यों का पालन करते हुए बीमारी और चोटों को भी कवर करेगी। इस योजना का नाम गोपाल बंधु दास के नाम पर रखा गया है। वे उड़ीसा के एक लोकप्रिय सुधारक, सामाजिक कार्यकर्ता, पत्रकार, राजनीतिक कार्यकर्ता, निबंधकार और कवि थे। अब उड़ीसा के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल 1936 को हुई थी। राजधानी आपका भुवनेश्वर में है। मुख्यमंत्री आपके नवीन पटनायक हैं। गवर्नर की अगर बात करें तो गणेशी लाल हैं। मुख्य न्यायाधीश आपके एस मुरलीधर हैं। अगर हम उड़ीसा के लोकसभा सीट की बात करते हैं तो 21, राज्यसभा सीट 10 और विधानसभा सीट एक सौ सैंतालीस है। उड़ीसा के राजकीय पशु सांभर, राजकीय पक्षी इंडियन रोलर और राजकीय वृक्ष अशोक है। उड़ीसा के अगर हम चार पड़ोसी राज्य की बात करें तो पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना आदि है। अगर हम उड़ीसा के प्रमुख झील की बात कर लेते हैं तो चिल्का झील मतलब भारत, जो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और उसे लैगून झील भी कहा जाता है। तो कहाँ पे है ये? उड़ीसा में ही है। अगर भारत का सबसे लंबा बड़ा बड़ा बाँध, सबसे लंबा बाँध, सॉरी, सबसे लंबा बाँध कहाँ स्थित है? उड़ीसा महानदी पर स्थित। इसका नाम क्या है? हीराकुंड बाँध। अगर हम अब्दुल कलाम द्वीप यानी कि व्हीलर द्वीप कहाँ स्थित है? तो उड़ीसा के तट पर ही स्थित है। किस मंदिर को काला पैगोडा के नाम से जाना जाता है? तो कोणार्क सूर्य मंदिर को जाना जाता है। उड़ीसा के अगर हवाई अड्डे की बात करें तो बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भुवनेश्वर, झारसुगुड़ा हवाई अड्डा, थेरुबली हवाई अड्डा रायगढ़ आदि हैं। उड़ीसा के मंदिर श्री जगन्नाथ मंदिर पुरी, कोणार्क सूर्य मंदिर कोणार्क आदि है। उड़ीसा के लोक नृत्य की बात करें तो ओडिसी सवारी आदि है। अगर हम उड़ीसा के प्रमुख स्टेडियम की बात कर लें तो Kalinga stadium Bhubaneswar, Barabati stadium Cuttack, Biju Patnaik hockey stadium Bhubaneswar और ईस्ट कोस्ट रेलवे स्टेडियम भुवनेश्वर आदि हैं।
ये उड़ीसा के बारे में। नौवां क्वेश्चन कि टिकटॉक के नए सीईओ कौन बने हैं? तो साओजी च्यू बने हैं। टिकटॉक क्या है सबको पता होगा, लेकिन फिर बता देते हैं। यह एक पॉपुलर वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म है और ये चीन देश की कंपनी है। टिकटॉक की पेरेंट कंपनी बाइटे डांस है, ठीक है। टॉप फाइव कंपनी के सीईओ हम जान लेते हैं। आपके माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? सत्या नडेला है। जूम ऐप के सीईओ कौन है? एरिक युआन है। गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई हैं। और फेसबुक के सीईओ की अगर बात कर लें तो मार्क जुकरबर्ग हैं। और यूट्यूब के सीईओ की बात कर लें तो सुजैन वोजसिकी हैं। ये आपके टॉप फाइव कंपनी के सीईओ हो गए। दसवें क्वेश्चन पे हम आते हैं। तो दसवां क्वेश्चन आपका है कि 2021 में एशियाई विश्व एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक की वार्षिक गठन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो चौवनवा आयोजित किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? इस बैठक में एशियाई विकास बैंक के अड़सठ सदस्य देशों के प्रतिनिधि शामिल हुए हैं और इस बैठक में भारत की तरफ से वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण शामिल हुई हैं। इस बैठक का विषय क्या था? लचीले भविष्य के लिए सहयोग। और उद्देश्य क्या था? इस बैठक में सभी देशों के बीच आपसी सहयोग, देशों का आर्थिक विकास और कोरोना महामारी पे आई आर्थिक तंगी में एशियाई विकास बैंक के द्वारा प्रदान की गई वित्तीय सहायता पर चर्चा की गई है। हम एडीबी के बारे में जान लेते हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी कि एशियाई विकास बैंक, स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ, मुख्यालय कहाँ है? मनीला फिलीपींस में है। अध्यक्ष कौन है? मात्सुगु असाकावा। ठीक है, ये आपके आज के मोस्ट इम्पॉर्टेंट टेन क्वेश्चन थे जो हमने डिस्कस कर लिया। अब हम जल्दी से इसका रिवाइज कर लेते हैं। तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? M K Stalin. F L O के राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है? उज्ज्वला सिंघानिया। हाल ही में जी ट्वेंटी के पर्यटन मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है? इटली ने की है। हाल ही में विश्व का पहला एआई मानव रहित जहाज का निर्माण किया गया है, इसका नाम क्या है? तो मेफ्लावर फोर हंड्रेड है। और कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन एन फोर फोर्टी के पहली बार किस राज्य में पाया गया है? तो आंध्र प्रदेश राज्य में पाया गया। अंतर्राष्ट्रीय व्रत दिवस कब मनाया गया है? छः मई को मनाया गया है। अगर हम विश्व स्नूकर चैंपियन 2021 कौन बने हैं? मार्क सेल्बी बने हैं। और किस राज्य की सरकार ने पत्रकारों के लिए गोपबंधु संबंधिका स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है? उड़ीसा ने की है। और टिकटॉक के नए सीईओ कौन है? तो साउजी च्यू है। अगर एडीबी की वार्षिक बैठक कौन सा संस्करण अभी 2021 में आयोजित किया गया है? तो चौवनवा संस्करण आयोजित किया गया है। I hope आपको आज के करंट अफेयर्स समझ में आए होंगे। सो, अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।